एक कप अच्छी चाय हो जाए तो सुस्ती दूर हो जाती है। सुबा हो या शाम आपको ये कहते हुए लोग मिल जाएंगे। सुबा सोकर उटने के बाद लोगों की पहली डिमांड चाही होती है। जब चाय का इतना अधिक प्रचलन हमारे समाज में हैं तो चाय की खरीद भी भारी पेमाने पर होती है। ऐसी सूरत में चाय का ढाबा खोलना फाइदे का सौदा हो सकता है। नमस्का दोस्तों मैं अधिमनना और आप देखरे हैं। क्रेडिट बहुत स्वागत है। आपका आज बात होगी आपसे चाय की चुस्कियों के बारे में। जब आप दुपहर का खाना खालेते हैं तो एक दो घंडे के ब्रेक के बाद चाय की तलब होती है। लगता है याँ, गहीं से मिल जाए तो बस कोई पिला दे, मुझे तो ऐसा है कि खाना मैं खुट बना लूगी लेकिन अगर मुझे कोई पिला देना वह भी मेरे टेस्ट की तो मुझे और कुछ नहीं चाहिए। लेकिन मेरे टेस्ट की बनाना थोड़ा सा मुश्किल है तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगी कि चाय का बिजनस आप कैसे शुरू कर सकते हैं और चाय की बिजनस में कितनी लागत और कितना प्रॉफित आप कमा सकते हैं लेकिन उससे पहले आप मुझे चाय पिलानी होगी पुझे चाय पर इक बिला रहे हैं और मैं चाय पिने कब आ सकती हूँ तो चलिए बिनादेर कि देखे हैं कि चाय का बिजनस कैसे शुरू कर सकते हैं चाय का ढ़ाबा कहां खोले? चाय का ढ़ाबा या दुकान शहर या गाउ में उस जगा खोलना चाहिए जहां पर हमेशा जादा भीड़ भाड रहती है वहाँ पर चाय का ढ़ाबा खूब चल सकता है इसके लिए आपको रिल्वी स्टेशन, बरसड़ा, अस्पताल, कॉलेज, हॉस्टल, इंडस्टिल एरिया, सिनेमा घर, कचेहरी, तैसील, सरकारी कारियाले जैसी जगा चाय का ढ़ाबा खोलना चाहिए गाउ में में रोड या नुकर्ण में जहां लोगों का आना जाना अधिक हो, वो जगा भी चाय के ढ़ाबे के लिए अच्छी है चाय बनाने में इस्तेमाल होने वाला रॉ माटेरियल हमारे यहां गाड़ी चाय पी जाती है, इसके लिए आपको अच्छे फैट वाला दूद की जरूरत होगी आपके इलाके में चाहे वो गाए भैस का दूद मिले तो उसका इस्तेमाल करें या पैकेट वाला फुल क्रीम का दूद इस्तेमाल करें अच्छे फैट फाला दूद, चीनी शक्कर या शुगर, चाय की पत्ती, अद्रक, लॉंग, इलाइची, दालचीनी, चॉकलेट पाउडर, लेमन ग्रास कौन-कौन से लाइसेंस लेने होंगे? वैसे शुरुवात में केवल लोकल बॉड़ी का ही लाइसेंस लेना होता है, उसके बाद जैसे जैसे बिजनस पढ़ता है, वैसे वैसे दूसरी लाइसेंस लेने पढ़ते हैं FSSAI का फूड लाइसेंस, लोकल बॉड़ी, नगर निगम, नगर पालिका और ग्राम पंचायत से फूड लाइसेंस, बिजनस बड़ा होने पर GST नमबर कितनी तरह की चाय की होती है वराइटी? चाय के बिजनस में कितनी लाग अताती है? चाय के बिजनस में लंबी चोड़ी रकम की जरूरत नहीं होती, एक छोड़ी सी दुकान अपनी हो यह किराएपर चाय बनाने का सामान, चाय का रॉड मटिरियल आदी पर ख़र्च अधिक नहीं होता है, ये बिजनस 10,000 रुपे में शुरू किया जा सकता है अच्छी चाय की दुकान 50,000 से 2,000,000 में खोली जा सकती है इसके लाब आप किस एरिया में दुकान खोलना चाहते हैं उस पर निर्पर करता है जहां आपको आंधनी अधिक दिख रही हो, वहां की दुकान महेंगी हो तो लेने में संकूच नहीं करना चाहिए कितना मुनाफ़ होता है? चाय की दुकान में मुनाफ़े की कोई सीमा नहीं है कमलागत में अधिक मुनाफ़ा देने वाला सबसे अधिक लोगप्रिय बिजनस है मुनाफ़े का प्रतीश्यत आपकी चतुराई पर निर्पर करता है जदि आप बिजनस करते समय फिजूल खर्ची बजा लेते हैं तो आपका मुनाफ़ा बढ़ जाता है मुनाफ़ा बढ़ाने के लिए आप अपनी दुकान पर चाय के साथ इस्तेमाल होने वाली अन्य चीजें भी बेचें तो आपका मुनाफ़ा और बढ़ेगा इस बात का आवश्य ध्यान दें कि मुनाफ़े के चक्कर में सबसे पहले आप अच्छी लोकेशन पर सस्ती दुकान तलाशें वहाँ आप छोटी पूंजी से चाय बनाना शुरू करें और शुरू में बहुत कम पैसों में लोगों को चाय पेचें चाय पीने वाले ग्राकों की बातों को अच्छी तरह से सुनें और उनके द्वारा बताएगी अच्छाईयां और कमियां दूर करें अपनी चाय का फीर बैक अवश्य लें पोशिश करें कि अच्छे से अच्छा सुवाद वाली चाय दें जितनी अच्छी चाय बनाए उतना ही अच्छा वेभार करें दोनों को मिलाकर जब ग्राहक आपकी दुकान में बढ़ने लगे तब ही समझें कि आपकी चाय की क्वालिटी अच्छी है चाय को लोगप्रिय कैसे बनाएं चाय को लोगप्रिय बनाने के लिए आपको उस इलाके की पुरानी जमी हुई दुकान को देखना होगा कि वो कौन सी चाय की पत्ती और चीनी इस्तेमाल कर रहे हैं इससे ये सीखें कि इसक्षेत्र के लोग इस तरह की चाय पसंद करते हैं आपको उससे अच्छी चाय बेचनी है तब ही ग्राहक आपकी दुकान पर आएंगे गर्मी और सर्दी के सीजन में होने वाले बतलाव को भी ध्यान में रखें सर्दियों में लोग अद्रक वाली चाय अधिक पसंद करते हैं लेकिन गर्मियों में अद्रक से लोग परहेज करते हैं उसका ध्यान रखते हुए अपनी चाई में अदरक की जगा इलाइची का इस्तेमाल करें इससे आपकी चाई की ग्राह की और बढ़ेगी मार्केटिंग कैसे करें गूगल माई बिजनस में अपनी दुकान को दर्च करा लें आसपास की दुकानों के आसपास टिकर लगवाएं जिस मार्केट में आप अपनी दुकान खोल रहे हैं वहां के लोगों से संपर्क बढ़ाएं मार्केट तक अपनी चाई की डिलिवरी के लिए हैल पर रखें और ग्राह को के ओर्डर का पूरा ध्यान रखें और समय पर चाई पहुँचाएं चाई का बिजनस मांगता है डेडिकेशन चाई की दुकान चलाना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि चाई की दुकान सुबा जल्दी खुलनी चाहिए सुबा ग्राकों को आपकी दुकान खुलने का इंतजार रहता है आपको सुबा 5-6 बज़े के बीच दुकान खोलनी होगी, दुकान को भी नियम से खोलना होगा, यानि कि आपको अपनी सुबा की नियम का त्याक करना पड़ेगा चाय बनाने वाले भी एक ही आदमी होने चाहिए, जो चाय की क्वालिटी शुरू से एक जैसी बनाए रखे, तब ही आप अपनी दुकान चला सकते हैं, आपको दुकान पर समय पर पहुंचना होगा भले ही आपका सहायक देर से आए, सुबा 6-9 बज़े तक आपकी चाय सबसे अधिपित्ती है, ये पूरे दिन की बिकरी का 80% हिस्सा होता है, इसलिए इस समय में किसी भी तरह से चूखना नहीं चाहिए, यदि दुकान खुलने का नियम टूटा, तो आपका ग्रहक भी टूट चाएगा, इसलिए हमेशा समय का ध्यान रखे हैं और हो सके तो लॉंग भी डाल लीजेगा, क्योंकि जिस तरह से कोरोना दस्तक दे रहा है, बहुत जरूरी है ये चीज़ें आपकी इम्यूर्टी के लिए है, तो चलिए अपना ख्याल रखेगा OKCredit, बिजनस OK है